Hello friends, welcome to the point solution. कैसे हो आप सब? सो देखिए, dfccil के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की बात करें सो ये 2021 का जो पेपर था उसमें आपसे इंडियन कल्चर से रिलेटेड, जैसे यहाँ पे डांस हो गया, ये पूछा था कि यहाँ पे कौन सा पेयर करेक्ट है, जैसे भरतनाट्यम हो गया, कुचिपुड़ी हो गया, सो ये तमिलनाडु का हो गया, ये आंध्र प्रदेश का हो गया। वैसे ही आपसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो festivals हैं इनसे पूछा था कि लोसांग कहाँ का फेस्टिवल है, ओणम कहाँ का है, सो लोसांग सिक्किम का हो गया और ये केरल का हो गया। सो अब ये तो हालांकि पूछेगा नहीं क्योंकि 2021 में पूछा गया था, लेकिन इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं static GK के वो हम लोग देखने वाले हैं। सो यहाँ पे हम लोग पहले स्टार्ट करने वाले हैं static GK का पहला चैप्टर, ठीक है, जिसमें हम लोग देखेंगे प्रमुख त्यौहार और मेले और महोत्सव, ठीक है। इसी तरीके से आपसे स्पोर्ट्स से हर साल क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें आपके जैसे राष्ट्रमंडल खेल हो गए, एशियन खेल हो गए, ओलंपिक्स हो गए, ये कब हुए थे, कौन जीता था ऐसा, और आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है, संविधान संशोधन से पूछा है। सो ऐसे ही टॉपिक वाइज हम लोग इसको करते हैं। सो यहाँ पे पहला जो क्लास है वो आपका रहेगा प्रमुख त्यौहार, मेले और महोत्सव पे, ठीक है। सो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, और एंड में मैं यहाँ पे आपको इसका रिवीजन कराऊंगा, ठीक है, वीडियो के लास्ट में, सो आप उसको भी देखिएगा। सो चलिए फिर मूव करते हैं सीधे हम लोग क्वेश्चंस की तरफ। सो चलिए फिर अब देख लेते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है कि सोलंग किस राज्य का स्वदेशी त्यौहार है। सो सोलंग ये किस राज्य का स्वदेशी त्यौहार है? झारखंड, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। सो जो करेक्ट आंसर है आपका अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। ये जो सोलंग है ये अरुणाचल प्रदेश का स्वदेशी त्यौहार है। और इसमें अगर बात करें तो ये आदि जनजाति का सबसे लोकप्रिय त्यौहार है जो वर्ष सितंबर महीने की शुरुआत में मनाया जाता है और यह मुख्य रूप से कृषि आधारित त्यौहार है, राइट। सो आदि जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला सितंबर महीने की शुरुआत में मनाया जाता है और कृषि आधारित त्यौहार है। ये सब चीज़ें उतना नहीं आपको पढ़ना है, ठीक है। बहुत बड़ा मतलब ये सब जो एग्जाम होते हैं इनमें बहुत ज़्यादा डीप में तो पूछेगा नहीं, बट बस ऐसे ही, ठीक है। यहाँ पे अगर आप बात करें कि कैसे इसको याद रख सकते हैं, सो सोलंग ये अरुणाचल प्रदेश का जो त्यौहार है कैसे इसको याद रखें, सो सोलंग से आप ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। आप कोई भी ट्रिक अपने से भी बना सकते हो या फिर जैसे भी आपको याद होना चाहिए बस। सो सोलंग को जैसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सो लॉन्ग, ठीक है, सो लॉन्ग, ठीक है। सोलंग को सो लॉन्ग, सो लॉन्ग का मतलब क्या होता है, बहुत लंबा, नहीं कहते सो लॉन्ग तो बहुत लंबा। सो यहाँ पे कोई एक व्यक्ति है वो अरुण से कह रहा है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसमें यहाँ पे नाम देखिए अरुण, ठीक है, किसी लड़के का नाम हो सकता है, किसी का नाम हो सकता है। सो ये कोई व्यक्ति कह रहा है अरुण से, अरुणाचल, अरुणाचल अभी सो लॉन्ग चलना है, ठीक है, अभी बहुत लंबा चलना है, अरुणाचल अभी बहुत लंबा चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे याद रख सकते हो आप कि अरुणाचल अभी सो लॉन्ग चलना है, ठीक है। आप बहुत लंबा नहीं, आप सो लॉन्ग चलना है ऐसा याद रखिए, ताकि इसमें आपका ये त्यौहार भी आ जाए, ठीक है, सोलंग त्यौहार। सो इस तरीके से आप इसको कनेक्ट करके याद कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत के किस राज्य में सियांग नदी महोत्सव मनाया जाता है। सो किस राज्य में सियांग नदी महोत्सव मनाया जाता है? सो ये भी आपका मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में। तो ये आपका जो त्यौहार है ये दिसंबर के महीने में अरुणाचल प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में मनाया जाता है। पहले यह त्यौहार तेजू में ब्रह्मपुत्र दर्शन उत्सव के नाम से मनाया जाता था और मेन जो इसका उद्देश्य है वो क्या है, पर्यटन को बढ़ावा देना और संस्कृति को बढ़ावा देना है। अब ये जो सियांग नदी महोत्सव है इसको कैसे याद रखें कि ये अरुणाचल प्रदेश का एक प्रसिद्ध त्यौहार है। सो अगेन देखिए मैंने जैसा कि बोला ये एक ऐसा स्टेट है जिसमें अरुण नाम का कोई एक व्यक्ति आ रहा है, ठीक है, अरुण नाम का कोई मेल, अरुणा नाम का कोई फीमेल हो सकता है, तो मेल फीमेल कोई भी हो सकती है। तो यहाँ पे इसको हमको याद करना है सियांग से यंग, ठीक है, कि अरुण अभी क्या है, यंग है, ठीक है, या अरुणा अभी क्या है, यंग है, तो यंग करके आपको याद रखना है, ठीक है, यंग। अगर सियांग नदी महोत्सव है तो यंग को आप कनेक्ट करिएगा, याद करिएगा कि हाँ मैंने पढ़ा था यंग, ठीक है, तो यंग कौन है, अरुण। अब ऐसा नाम मतलब स्टेट में अगर आप देखो तो एक ऐसा नाम है जिसमें किसी व्यक्ति का नाम आ रहा है अरुण। सो अरुण अभी क्या है, यंग है, ठीक है। सो इस तरीके से आप सियांग नदी महोत्सव को याद कर सकते हो कि ये अरुणाचल प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन है कि बुरी बुट युलो अरुणाचल प्रदेश की जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार है। सो ये पहली बात तो किस जनजाति का मनाया जाने वाला त्यौहार है ये पूछा है, और इसमें एक क्वेश्चन ऐसे ही बन गया कि ये कहाँ का त्यौहार है, तो ये भी आपका अरुणाचल प्रदेश का त्यौहार है, ठीक है। सो जो आपका ये बुरी बुट युलो त्यौहार है ये आपका अरुणाचल प्रदेश का त्यौहार है, और ये किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है, तो ये आपका निसी जनजाति द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, ये निसी जनजाति द्वारा मनाया जाता है जो बुरी बुट युलो आपका त्यौहार है, और ये अरुणाचल प्रदेश का त्यौहार है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि अली ए लिगांग एक वसंत उत्सव किस राज्य से संबंधित है। तो जो ऐसे नाम होते हैं ना जो आपको याद नहीं होते हैं वही अक्सर करके एग्जाम में पूछते हैं। तो ये जो आपका अली ए लिगांग है ये एक वसंत उत्सव है, किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपका संबंधित है असम से, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, असम से संबंधित है ये अली ए लिगांग, राइट। और अगर बात करें यहाँ पे, सो अली ए लिगांग एक वसंत त्यौहार है जो असम राज्य से जुड़ा हुआ है। ये त्यौहार जो है मिसिंग जनजाति द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। सो यह हर वर्ष फरवरी मार्च के बीच या फिर गिनमपुर पोलो महीने के पहले बुधवार को आयोजित किया जाता है। अली का अर्थ है जड़, एक अर्थ है फल और लियांग का अर्थ है बीज बोना। सो ये जो त्यौहार है आपका अली ए लिगांग, इसको कैसे याद करें कि ये असम में है। सो यहाँ पे देखिए अली ए लिगांग आए तो आप इसमें जो लिगांग है, ठीक है, इसमें से लिंग को कनेक्ट करिएगा, ठीक है, लिंग को, सेक्स को, ठीक है। तो ये आपका मेल फीमेल जैसे होता है ट्रांसजेंडर। सो ऐसा बोला जाता है कि जितने भी आपके यहाँ पे लिंग या सेक्स आप कह सकते हो, ठीक है, सो चाहे वो मेल हो फीमेल हो या ट्रांसजेंडर, तो सबके साथ एक समान व्यवहार करना चाहिए, ठीक है। सो सम, ठीक है, समता का व्यवहार आप कह सकते हो, समान व्यवहार। सो इससे आप कनेक्ट कनेक्ट कर सकते हो कि इन लोगों के साथ असमान व्यवहार नहीं करना चाहिए, समान व्यवहार करना चाहिए। सो इससे आपको सम थोड़ा आएगा, ठीक है, असम। सो ये असम का एक त्यौहार हो गया अली ए लिगांग, राइट। तो इस तरीके से आप कनेक्ट कनेक्ट कर सकते हो, जैसे भी आपको लगे वैसे आप कनेक्ट करिए, लेकिन अली ए लिगांग क्या है, ये आपका असम राज्य से जुड़ा हुआ एक त्यौहार है, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि बिहू किस राज्य का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है। सो ये तो काफ़ी फेमस त्यौहार है और लगभग लगभग बहुत सारे एग्जाम में पूछ चुका है और ये काफ़ी लोगों को याद भी होगा कि जो बिहू है ये आपका असम राज्य का महत्वपूर्ण त्यौहार है, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है असम, ठीक है, असम राज्य का ये बहुत ही महत्वपूर्ण त्यौहार है। सो बिहू भारतीय राज्य असम में मनाए जाने वाले तीन महत्वपूर्ण त्योहारों का एक समूह है, ठीक है। ये आपका जो बिहू है इसमें तीन, इसके मतलब एक तरीके से तीन तरीके से इसको मनाया जाता है, तीन बार मनाया जाता है। एक तो आपका हो गया रोंगाली या बोहाग बिहू जो अप्रैल में मनाया जाने वाला त्यौहार है, और एक आपका कोंगाली या कटी बिहू ये अक्टूबर में मनाया जाने वाला त्यौहार है। ये आपका अगला है भोगली या माघ बिहू, ये जनवरी में मनाया जाने वाला त्यौहार है।
सो ये जो तीनों के तीनों त्यौहार है आपको पूरा नहीं याद रखना है, लेकिन आपका ये कहीं कहीं पर रोंगाली देखने को मिला है, ठीक है। इसको रंगोली या रोंगाली ऐसा बोला जाता है। ये जो त्यौहार है आपका इसी नाम से आएगा, ठीक है, रोंगाली बिहू ऐसे करके आएगा। सो बिहू अगर लगा होगा तो आपको पता चल जाएगा कि असम का है, ठीक है। और कैसे इसको मतलब लोगों ने ट्रिक इसका बताया था बिहू का, किससे से बिहू का मतलब बहू और असम राज्य का है। सो बहू को ऐसा बोला जा रहा है कि मतलब जो इनकी जो बहू है वो एकदम औसम है, ठीक है। ऐसे मतलब इसका गलत संदर्भ बना लें तो यहाँ पे जो बहू है वो एकदम औसम है, ऐसा करके मतलब इसका ट्रिक बनाया था, ठीक है, मैंने पढ़ा था। सो ये असम जो हो गया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहू कहाँ का महत्वपूर्ण त्यौहार है? असम का, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है कि असम के प्रमुख त्योहारों में से एक रंगोली बिहू के डैश के महीने में मनाया जाता है। सो ये आपका रंगोली जो बिहू डैश के महीने मनाया जाता है। तो देखिए अभी आया ना रंगोली, अभी हमने देखा था कि ये कब मनाया जाता है। सो ये जो आपका रंगोली है ये आपका अप्रैल में मनाया जाने वाला त्यौहार है, ठीक है। सो ये आपका पूछा हुआ क्वेश्चन है। सो ये अप्रैल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि असम के प्रमुख त्योहारों में से एक रंगोली बिहू डैश के महीने मनाया जाता है, तो ये अप्रैल के, ठीक है, अप्रैल के महीने मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि उरुका डैश राज्य का एक पारंपरिक त्यौहार है। तो उरुका ये किस राज्य का एक पारंपरिक त्यौहार है? सो ये भी थोड़ा बिहू से ही जुड़ा हुआ है। ये भी आपका कहाँ का त्यौहार है? ये असम का त्यौहार है, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है? करेक्ट है। उरुका ये असम राज्य का एक पारंपरिक त्यौहार है। यहाँ पे अगर हम बात करें सो ये एक पेपर का कटआउट है। सो इसमें बताया गया कि असम में तीन दिवसीय माघ बिहू उत्सव शनिवार रात उरुका नामक दावत के साथ शुरू होने वाला है। सो उरुका यह त्यौहार फसल के मौसम के अंत का प्रतीक है, ठीक है, फसल के मौसम के अंत का प्रतीक है। राज्य में यह त्यौहार रात में उरुका नामक दावत से इसलिए शुरू किया जाता है क्योंकि इस समुदाय के लोग अपनी कटी हुई फसल का, ठीक है, कटी हुई फसल का जश्न मनाते हैं और फिर एक साथ खाना बनाते हैं और खाते हैं। सो कितना अच्छा माहौल होता होगा, ठीक है। सो ये आपका उरुका एक दावत नाम से, ठीक है, उरुका नामक एक दावत ये शुरू करते हैं ये लोग। और ये आपका हो गया असम का, ठीक है, असम का तीन दिवसीय माघ बिहू उत्सव। सो ये आपका हो गया उरुका, जो कि असम का एक एक तरीके से कह सकते हैं दावत है, त्यौहार है, पारंपरिक त्यौहार है, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि डैश त्यौहार असम के अहोम लोगों द्वारा हर साल 31 जनवरी को दिवंगत व्यक्तियों की याद में मनाया जाता है। सो ये तो पहली बात यहाँ पे बोल दिया कि कौन सा त्यौहार है जो असम के, ठीक है, अहोम लोगों द्वारा मनाया जाता है। सो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मी डैम मिफी, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। ये भी नाम थोड़ा उटपटांग है, ठीक है। सो यहाँ पे मी डैम मिफी ये त्यौहार असम के अहोम लोगों द्वारा साल एक, आ, हर साल इकतीस जनवरी को दिवंगत व्यक्तियों की याद में मनाया जाता है, राइट। सो यहाँ पे जो मैं मी डैम मिफी है एक समुदाय का त्यौहार है जो 400 से अधिक वर्षों से अहोम, अहोम क्या है, ये एक जाति है, ठीक है, इन जाति के द्वारा अपने प्रिय दिवंगत की यादों में मनाया जाता है। मी का अर्थ है भेंट करना, डैम का अर्थ है पूर्वजों और फी का अर्थ है भगवान। तो हर साल इकतीस जनवरी को असम में राजकीय छुट्टी के रूप में मी डैम मिफी को मनाया जाता है। सो ये भी आपका जो हो गया मी डैम मिफी, ये असम राज्य का ही एक त्यौहार है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि प्रसिद्ध अंबुबाची मेला हर साल भारत के किस शहर में आयोजित किया जाता है? सो किस शहर में आयोजित किया जाता है ये अंबुबाची मेला? सो उससे पहले किस राज्य में आयोजित किया जाता है? सो असम में, ठीक है, असम में। सो असम से आपको पता चल गया होगा कि ये असम के गुवाहाटी में आयोजित किया जाता है, ठीक है। कौन सा? अंबुबाची मेला, राइट। अंबुबाची जो मेला है ये असम के गुवाहाटी में। सो अंबुबाची मेला गुवाहाटी असम के कामाख्या मंदिर में आयोजित एक वार्षिक हिंदू मेला है। यह वार्षिक मेला मानसून के मौसम के दौरान मनाया जाता है, जो असमिया माह आहार के दौरान जून के मध्य में पड़ता है। यह देवी कामाख्या के मासिक धर्म का वार्षिक उत्सव है, ठीक है। सो ये आपका जो है, ये जो मंदिर है कामाख्या मंदिर, वैसे भी काफ़ी चर्चा में रहता है, ठीक है। सो ये आपको याद होना चाहिए कि जो अंबुबाची मेला है ये असम के गुवाहाटी में, ठीक है, असम के गुवाहाटी में आयोजित किया जाता है, काफ़ी चर्चा में रहता है, आप इसको न्यूज़ में देखते रहते होगे, ठीक है। सो यहाँ पे अंबुबाची मेला गुवाहाटी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राजगीर नृत्य महोत्सव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित शास्त्रीय नृत्य की व्यापक लोकप्रियता को प्रमाणित करता है? सो ये आपका जो राजगीर नृत्य महोत्सव है, इसके नाम में ही छुपा हुआ है राजगीर, ठीक है। सो जो बिहार से होंगे वो जानते होंगे, बिहार के राजगीर क्षेत्र में, ठीक है, ये जो महोत्सव आयोजित किया जाता है राजगीर नृत्य महोत्सव। सो ये कहाँ का हो गया? बिहार का, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है? करेक्ट है। यहाँ पे अगर हम बात करें सो राजगीर महोत्सव नृत्य और संगीत का त्यौहार है। इसकी शुरुआत 1986 में हुई थी। यह भारत बिहार में राजगीर में एक वार्षिक 3 दिवसीय कार्यक्रम है। बिहार की तत्कालीन मुख्यमंत्री बिंदेश्वरी दुबे ने 4 अप्रैल 1986 को राजगीर के स्वर्णभद्र क्षेत्र में उत्सव का उद्घाटन किया था। तो राजगीर क्षेत्र, ठीक है, राजगीर नाम में ही छुपा हुआ है, सो ये बिहार में है, ठीक है। तो ये आपको आसानी से याद हो जाएगा कि राजगीर जो नृत्य महोत्सव है ये आपका बिहार का है, राइट। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में सोनपुर पशु मेला एक प्रसिद्ध सांस्कृतिक कार्यक्रम है? सो यहाँ पे सोनपुर पशु मेला को आप एक और नाम से जानिए, हरिहार, ठीक है। इसको मैं हरिहार लिख रहा हूँ, ठीक है, वैसे हरिहर है लेकिन आप हरिहार मेला जानिए, ठीक है, हरिहार मेला। ये इसलिए क्योंकि हरिहार में देखिए हार में बिहार है, ठीक है। सो ये कहाँ का मेला है? बिहार का। सो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो ये बस याद करने के लिए आप इसको हरिहर नहीं हरिहार मेला जानिए, ठीक है, क्योंकि हरिहर जानिए हरिहार, हमको तो याद करने से मतलब है, ठीक है, कौन सा इसमें हमको लिख करके आना है। सो हरिहार मेला आप याद करिए, हरिहर जैसे है हरिहार और हार का मतलब बिहार। सो ये आपका जो हरिहार मेला है जिसको सोनपुर पशु मेला के नाम से जाना जाता है, ये बिहार का मेला है, ठीक है। ये गंगा और गंडक नदी के संगम पर बिहार के सोनपुर नवम-, सोनपुर में नवंबर दिसंबर के महीने में कार्तिक पूर्णिमा पर सोनपुर पशु मेला आयोजित किया जाता है, ठीक है। तो सोनपुर में किया जाता है इसलिए सोनपुर पशु मेला, ठीक है, दोनों नाम से पूछ चुका है, सोनपुर पशु मेला और हरिहार, ठीक है, हरिहार पशु मेला। सो ये आपको याद रहना चाहिए, हरिहार का मतलब ये बिहार का पशु मेला है। और इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये एशिया का सबसे बड़ा, ठीक है, ये एशिया का, एशिया का सबसे बड़ा, ठीक है, सबसे बड़ा पशु मेला है, ठीक है, सबसे बड़ा पशु मेला है, ठीक है। सो एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला ये आपका हरिहर या सोनपुर पशु मेला। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि मडई त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है। सो ये किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये सिंपली आपका छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है।
मड़ई महोत्सव जो है छत्तीसगढ़ के सबसे लोकप्रिय त्योहारों में से एक है। मड़ई महोत्सव गोंड जनजाति द्वारा मनाया जाता है। यह दिसंबर की शुरुआत से मार्च के अंत तक मनाया जाता है। छत्तीसगढ़ के कुरना और चाराम चारामा जनजाति मड़ई त्यौहार मनाते हैं, ठीक है। ये जो मड़ई त्यौहार है ये आपका छत्तीसगढ़ का एक लोकप्रिय त्यौहार है, ठीक है। मड़ई महोत्सव, ठीक है, मड़ई महोत्सव नाम से मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि हरेली का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है। सो हरेली का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये भी आपका मनाया जाता है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। जो हरेली का त्यौहार है ये छत्तीसगढ़ में मनाया जाने वाला त्यौहार है। यह श्रावण अमावस्या या महीने की अमावस्या के दिन शुरू होता है। यह राज्य के सभी किसानों द्वारा मनाया जाता है और वे खेतों और गायों के प्रति अपनी श्रद्धा अर्पित करते हैं। ये वे पूरे वर्ष अच्छी फसल सुनिश्चित करने के लिए भेलवा ट्री की पत्तियों और शाखाओं को भी लगाते हैं, ठीक है। ये जो लगा लगा कर, ठीक है, यहाँ पे देखिए त्यौहार मना रहे हैं। सो भेलवा और ट्री की पत्तियों की शाखाओं को भी लगाते हैं। सो ये जो आपका रहा हरेली त्यौहार जो कि छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है, ठीक है। सो इसको आप सिंपली ऐसे याद रखिए, हरेली का मतलब रैली, ठीक है। यहाँ पे आप हरेली से रैली याद रखिए। सो जब चुनाव वगैरह आता है सो छत्तीस छत्तीस रैलियाँ लोग करते हैं, ठीक है, चुनाव जीतने के लिए। सो हरेली जो त्यौहार है वो आप ऐसे याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ में, ठीक है। हरेली से आपको रैली याद रखना है कि रैली मतलब कि जब चुनाव आता है तो जितने भी नेता होते हैं छत्तीस छत्तीस रैलियाँ करते हैं चुनाव जीतने के लिए, ठीक है। सो हरेली रैली छत्तीस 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 रैलियाँ, ठीक है। सो छत्तीसगढ़ का ये कहाँ का त्यौहार है? छत्तीसगढ़ का हरेली, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि हर साल मनाई जाने वाली प्रसिद्ध गौरा गौरी पूजा का आनंद लेने के लिए आप किस राज्य में जाएंगे? सो ये जो आपका प्रसिद्ध गौरा गौरी पूजा है ये कहाँ का है, ठीक है, किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये आपका मनाया जाता है, ये भी आपका मनाया जाता है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। प्रसिद्ध गौर गौरा गौरी पूजा, ठीक है। गौरा का मतलब यहाँ पे शिव भगवान, गौरी का मतलब पार्वती, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि भारत देश के हृदय स्थल राज्य छत्तीसगढ़ अंचल में गौरी गौरा विवाह उत्सव शहर, नगर, कस्बा, गांव के चौक चौराहों में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। यह लोक परंपरा में जनजाति संस्कृति का उत्सव है। विशेषकर गोंड जनजाति के लोग इसे मनाते हैं, लेकिन अब सभी समाज के लोग उत्साहपूर्वक शामिल होकर इसको मनाते हैं। इसमें क्या किया जाता है बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हो ये पीढ़ा है, ठीक है। सो दो पीढ़ा लिया जाता है और यहाँ कहीं से शुद्ध मिट्टी ला करके इसमें गौरी मतलब कि पार्वती और गौरा मतलब कि शिव भगवान का मूर्ति बना करके इस, इसको चमकीली पन्नियों से सजाया जाता है, ठीक है। सो ये आपका गौरा गौरी विवाह उत्सव है जो कि छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है, ठीक है। पहले ये गोंड जनजाति द्वारा मनाया जाता था, लेकिन अब सभी समाज के लोग इसको उत्साहपूर्वक मनाते हैं। तो कहाँ का रहा ये गौरा गौरी या गौरी गौरा, ये उत्सव छत्तीसगढ़ का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि तरने तार मेला किस राज्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है? सो तरने तार मेला को आप इसको ऐसे याद रखिए, तरने तरने तारा मेला, ठीक है। ऐसे याद रखेंगे तो बेटर होगा, तरने तारा मेला। सो तरने तारा मेला अगर हम कह रहे हैं सो ये आपका तरने तार मेला है। तरने तारा का मतलब तारा कब दिखता है? रात में, ठीक है। सो रात में आपको तारा दिखता है। सो रात का मतलब हो गया गुजरात, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। सो आप ऐसे कनेक्ट कर सकते हो कि तरने तारा मेला, ठीक है। अब आपको कौन सा लिखना है? सो तरने तारा, ठीक है। तरने तारा का मतलब तारा रात में दिखता है, सो रात का मतलब गुजरात, ठीक है। जो तरने तारा मेला है किस राज्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है? सो ये गुजरात में मनाया जाता है, राइट।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि माधवपुर मेला डैश में होता है। सो माधवपुर मेला ये कहाँ पे होता है? तो ये भी आपका कहाँ पे? गुजरात में, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन आपका क्या है? करेक्ट है। और ये जो गुजरात का माधवपुर मेला है ये भगवान कृष्ण और रुक्मणी की याद में मनाया जाता है। बेसिकली ये इनके जो विवाह का, ठीक है, इनके विवाह का जश्न मनाया जाता है। सो ये जो माधवपुर मेला है ये आपका गुजरात में मनाया जाता है। अगला कि हर साल जनवरी के तीसरे सप्ताह के दौरान आयोजित मांढेरा नृत्य महोत्सव डैश राज्य का है। सो किस राज्य का है ये? सो ये है, ये भी आपका गुजरात का, ठीक है। सो हर साल जनवरी के तीसरे सप्ताह के दौरान आयोजित होने वाला मांढेरा नृत्य महोत्सव गुजरात राज्य का है। त्यौहार हर साल उत्तरायण के बाद होता है। सूर्य भगवान को समर्पित मांढेरा मंदिर में सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के घूर्णन चक्र की पूजा की जाती है, ठीक है। सो ये जो मांढेरा नृत्य महोत्सव है ये भी आपका गुजरात में होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि दिवासो नामक आदिवासी उत्सव पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो दिवासो, ठीक है, इसको आप दिवासो से दिया, ठीक है, दिया कर लीजिए, दियासो या दिया। सो दिया का मतलब कब जलाते हैं इसको हम लोग? रात में। सो ये भी आपका कहाँ का है? गुजरात का, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है? करेक्ट है। सो दिवासो नामक आदिवासी उत्सव पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो ये आपका है गुजरात से, राइट। और ये बेसिकली देवी पार्वती के, ठीक है, इनकी पूजा की जाती है इसमें, किसकी? पार्वती की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि साओ जोआओ उत्सव के दौरान गोवा के लोग एक दूसरे को भेंट करते हैं। सो क्या भेंट करते हैं? उससे पहले हमने ये देखा कि साओ जोआओ जो है ये कहाँ का उत्सव है? तो गोवा का, ठीक है। कैसे याद होगा? सो साओ जोआ, जोआ मतलब गोवा, ठीक है, जोआ और गोवा ऐसे याद रखिए, नाम से ही थोड़ा थोड़ा लग रहा है। तो ये कहाँ का है? गोवा का उत्सव है। और इसमें क्या भेंट करते हैं? सो फल, ठीक है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन सा राज्य वार्षिक सूरजकुंड शिल्प मेले की मेजबानी करता है? सो सूरजकुंड शिल्प मेले की, देखिए सूरज सूरजकुंड में एक यहाँ पे सूरज भगवान का नाम आ रहा है, ठीक है। सो ये जो प्रदेश होगा उसमें भी भगवान का नाम आएगा। सो यहाँ पे हरियाणा में, ठीक है, हरि, हरि का मतलब क्या होता है? भगवान। सो इससे आप रिलेट कर सकते हो। सो सूरजकुंड शिल्प मेले की अगर बात होगी तो कौन इसकी मेजबानी करता है? हरियाणा, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका? करेक्ट है। इसमें कई क्षेत्र के, कई राज्य के, इवन विदेशों से भी लोग आकर के इसमें अपने कला कौशल शिल्प, ठीक है, इसका प्रदर्शन करते हैं, ठीक है। सो ये आपका हो गया सूरजकुंड शिल्प मेला जिसकी मेजबानी हरियाणा करता है। अगला क्वेश्चन है कि मिंजर मेला किस राज्य का लोकप्रिय मेला है? सो मिंजर मेला की अगर हम बात करें सो ये किस राज्य का लोकप्रिय मेला है? सो मिंजर, ठीक है। अब यहाँ पे कोई है, हिमा नाम की लड़की है, उसको बोल रहा है कि हिमा चल मेला देखने, ठीक है, हिमाचल मिंजर मेला देखने, ठीक है। सो हिमाचल मिंजर मेला देखने, सो ये आपका हो गया हिमाचल मिंजर मेला, राइट। मिंजर मेला किस राज्य का लोकप्रिय मेला है? सो हिमाचल प्रदेश का, हिमाचल मिंजर मेला देखने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि हेमिस फेस्टिवल किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? सो, किस राज्य में मनाया जाता है ये? सो ये आपका मनाया जाता है लद्दाख में, ठीक है। हेमिस महोत्सव लद्दाख के सबसे महत्वपूर्ण बौद्ध समारोह में से एक है। इस महोत्सव पर एक व्यक्ति स्वयं मुखौटा पहनकर नृत्य और गायन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे कुछ लोग स्वयं मुखौटा पहन करके नृत्य और गायन करते हैं। तो ये आपका हेमिस फेस्टिवल जो है, ये हेमिस महोत्सव लद्दाख में मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि सरहुल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है। सो ये किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये सिंपली झारखंड में मनाया जाता है। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है? करेक्ट है। ये जो सरहुल त्यौहार है कैसे इसको याद करेंगे? तो सरहुल में देखिए आप ध्यान से, तो राहुल, ठीक है, राहुल, यहाँ से राहुल निकल के अगर आ रहा है तो एक दोस्त है आपका, उसका नाम है राहुल, और राहुल हमेशा क्लास में क्या करता है? बाल ही झाड़ता रहता है, कहीं भी रहता है बाल ही झाड़ता रहता है। सो राहुल बाल झाड़ता रहता है, इसलिए सरहुल झारखंड में, ठीक है, झारना मतलब झारखंड में। और भी मतलब ये जो सरहुल है ये फूलों का त्यौहार है, ठीक है, किसका त्यौहार है? फूलों का, मतलब फूल जब झड़ जाते हैं फिर नई पत्तियाँ आती हैं, सो तब ये मनाया जाता है। सो फूलों का त्यौहार मतलब फूलों का झड़ जाना, ठीक है, झड़ जाता है उसके बाद नई पत्तियाँ आती है तब मनाया जाता है। सो फूल अगर झड़ जाते हैं सो झड़ से क्या हो जाएगा? झारखंड, ठीक है, फूलों का झरना मतलब झारखंड। सो सरहुल त्यौहार आपका झारखंड का है, राइट। अगला क्वेश्चन है कि तूती लावा मेला डैश राज्य में मनाया जाने वाला त्यौहार है। सो तूती लावा जो मेला है ये भी आपका झारखंड में मनाया जाने वाला है, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि हाल पुन्हिया नामक आदिवासी त्यौहार पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो हाल पुन्हिया नामक जो आदिवासी त्यौहार है ये किस राज्य से जुड़ा हुआ है? सो ये सिंपली ये भी आपका है झारखंड, ठीक है। सो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या है आपका? करेक्ट है। हाल पुन्हिया जो है ये आदिवासी त्यौहार है और ये आपका किस राज्य से जुड़ा हुआ है? झारखंड से, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत के किस राज्य में कैल पौध का फसल उत्सव एक स्वदेशी समुदाय द्वारा मनाया जाता है? सो यहाँ पे जो कैल पौध है ये किस राज्य का फसल उत्सव है? सो ये है आपका कर्नाटक राज्य का, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका? करेक्ट है। कैल पौध ये जो फसल उत्सव है ये कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है, राइट। अगला जो क्वेश्चन है कि करागा, ठीक है, करागा डैश के सबसे पुराने और व्यापक रूप से मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। सो ये जो करागा है ये भी आपका कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक के सबसे पुराने और व्यापक रूप से मनाए जाने वाले त्योहारों में से एक है। सो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट है, कर्नाटक, करागा कर्नाटक, और जो कैल पौध वो भी कर्नाटक, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि उगादी उत्सव किस राज्य में महत्वपूर्ण माना जाता है? सो देखिए ये उत्सव नए वर्ष पे मनाया जाता है, जो हिंदी कैलेंडर के हिसाब से, ठीक है, हिंदू कैलेंडर के हिसाब से नया वर्ष माना जाता है कब? जो चैत्र महीने में, ठीक है, हिंदी का जो महीना होता है चैत्र, जो कि आपका अंग्रेजी के हिसाब से अप्रैल, लगभग अप्रैल में पड़ता है, ठीक है। तो ये जो आपका होता है चैत्र महीना, ये इसको नया वर्ष माना जाता है और अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से इसको मनाया जाता है। सो ये जो उगादी उत्सव है ये कहाँ का नया वर्ष है, किस राज्य का? सो ये आपका कर्नाटक का है, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। उगादी उत्सव किस राज्य में महत्वपूर्ण माना जाता है? कर्नाटक में, ठीक है। कर्नाटक में इसको नए साल के रूप में मनाया जाता है। अगला है हम्पी नृत्य महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सो हम्पी का नाम सुनते ही आपको पता चल जाना चाहिए कि ये आपका कर्नाटक, ठीक है, ये आपका कर्नाटक में मनाया जाता है। सो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? विजय उत्सव, ठीक है, विजय उत्सव, विजय उत्सव, ठीक है। सो ये आपका हम्पी नृत्य महोत्सव जो है ये कर्नाटक में मनाया जाता है। आपसे पूछ देगा विजय उत्सव कहाँ मनाया जाता है? सो ये कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है कि डैश केरल का फसल उत्सव है। सो फसल उत्सव की बात हो रही है यहाँ पे, ये कहाँ का है? सो ये आपका है ओणम, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और फेमस क्वेश्चन है, कई जगह पे पूछा हुआ है कि केरल का फसल उत्सव इसमें से कौन है? तो ओणम, ठीक है। ओणम की अगर हम बात करें, ओणम इसको लोग कैसे याद करते हैं कि केरल का मतलब लगभग इसको लगाते हैं केले के पत्ते के, ठीक है, केले के पत्ते से। तो केले के पत्ते से अगर हम बात करें तो केले के पत्ते इतने बड़े होते हैं, ठीक है, इतने बड़े होते हैं केले के पत्ते जो होते हैं कि उससे आप क्या कर सकते हो, ओढ़ भी सकते हो अपने आप को, ठीक है, या ऐसे ही मतलब केले के पत्ते से कुछ भी किसी चीज़ को ढक सकते हैं, उसको ओढ़ना बोलते हैं, ठीक है। सो इसलिए ओणम, इसको इस तरीके से याद करते हैं कि ओणम जो है ये केरल का फसल उत्सव है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विशु किस राज्य के प्रसिद्ध त्योहारों में से एक है? सो विशु जो है ये किस राज्य के प्रसिद्ध त्योहारों में से एक है? सो ये आपका हो गया केरल, ठीक है। ये भी देखिए आपका नया वर्ष है, ठीक है, चैत्र महीने में जो नया वर्ष शुरू होता है चैत्र महीने से हिंदू कैलेंडर के हिसाब से। सो ये जो नया वर्ष है केरल में इसको किस नाम से मनाया जाता है? सो ये विशु नाम से, ठीक है। अलग अलग मैंने बताया कि राज्य में अलग अलग नाम से इसको मनाया जाता है। सो केरल में विशु। मांडू महोत्सव किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? सो मांडू महोत्सव ये आपका मध्य प्रदेश का, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। मांडू महोत्सव मध्य प्रदेश राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। अगला क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र के हिंदुओं द्वारा मनाए जाने वाले नए साल को किस नाम से जाना जाता है? सो देखिए अब यहाँ पे महाराष्ट्र की अगर बात करें सो यहाँ पे जो नया साल मनाया जाता है इसको हम लोग गुड़ी पड़वा कहते हैं, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। उगादी अभी हमने देखा था, ठीक है, कर्नाटक का था, है कि नहीं? उगादी हमने देखा था, ये नया वर्ष जो मनाया जाता है कर्नाटक में इस नाम से मनाया जाता है। और ये जो पुथांडू है ये तमिलनाडु की बात हो रही है, ठीक है, कहाँ की बात हो रही है, तमिलनाडु की। और वहीं पे अगर हम बात करें विशु तो ये भी हमने देखा केरल, ठीक है, ये केरल। विशु अभी हमने देखा केरल राज्य का नया वर्ष, पुथांडू ये तमिलनाडु का है और उगादी कर्नाटक का। और ये जो गुड़ी पड़वा है ये आपका महाराष्ट्र के हिंदुओं द्वारा मनाए जाने वाले नए साल, ठीक है। सो गुड़ी पड़वा ये महाराष्ट्र का नया वर्ष है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस राज्य में धार्मिक उत्सव गणेश चतुर्थी धूमधाम से मनाया जाता है? सो जब गणेश भगवान की बात आती है सो आप जानते ही हो ये कहाँ पे सबसे ज़्यादा मनाया जाता है, महाराष्ट्र में। सो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, महाराष्ट्र में गणेश चतुर्थी धूमधाम से मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि संगाई, ठीक है, संगाई उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए सगाई, सगाई की अगर हम बात करें, संगाई लिखा गया, सगाई की अगर हम बात करें तो सगाई में एक रिंग पहनाना होता है, ठीक है, अंगूठी पहनाना होता है। और अंगूठी में यहाँ पे आप देखते हो मतलब बीच में क्या होता है, इसके चमकीला सा कुछ भी यहाँ पे लगाया जाता है जिसको आप मणि की तरह देख सकते हो, ठीक है। तो उस तरीके से आप याद रखना कि संगाई उत्सव जो है ये मणिपुर राज्य में मनाया जाता है, ठीक है। अंगूठी से आप इसको याद करिएगा क्योंकि सगाई में अंगूठी पहनाया जाता है और अंगूठी के ऊपर ये जो नग लगा होता है इसमें मणि जैसी चीज़ें चमकती रहती हैं, ठीक है। कुछ भी इसमें मतलब जो गढ़ा जाता है नग वो मणि जैसा चमकता रहता है। सो ये मणिपुर में, उससे रिलेट करके आप इसको याद कर लेना कि जो संगाई उत्सव है ये मणिपुर में मनाया जाता है, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि योशांग उत्सव मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये जो योसांग उत्सव है ये मुख्य रूप से किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये भी आपका मणिपुर, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। योसांग उत्सव जो है ये भी आपका मणिपुर में मनाया जाता है। अगला जो क्वेश्चन है कि लाई हराओबा, जिसको merry making of the guides कहते हैं, ये उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? सो लाई हराओबा ये भी आपका मनाया जाता है मणिपुर में, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका करेक्ट है, ठीक है। लाई हराओबा, लाई हराओबा किस राज्य में मनाया जाता है? मणिपुर में। अगला क्वेश्चन है कि बेहदी नखलम ये किस राज्य का पारंपरिक नृत्य उत्सव है? सो जो बेहदी नखलम है ये एक नृत्य उत्सव है, ठीक है। और ये उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है? सो ये मनाया जाता है मेघालय में, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या आपका करेक्ट है, बेहदी नखलम मेघालय में, राइट।
अगला क्वेश्चन है कि मेघालय का लोकप्रिय फसल उत्सव कौन सा है? सो यहाँ पे फसल उत्सव की बात हो रही है और वो भी मेघालय के, सो ये कौन सा है? वांगला, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या आपका करेक्ट है। जो मेघालय का लोकप्रिय फसल उत्सव है इसको हम लोग वांगला कहते हैं, ठीक है, वांगला। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि पावलकुट नामक आदिवासी त्यौहार पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो पावलकुट, ठीक है, अगर जहाँ भी कहीं पे कुट आपको दिखे तो समझ जाइए कि जैसे रम होता है, विस्की होता है, ठीक है, दारू होता है, ये सब पी करके लोग नशे में हो जाते हैं, ठीक है, नशे में हो जाओगे तो कोई भी आकर के उनको पीट देता है, कोई भी आकर के उनको कूट देता है, ठीक है, पीटना मारना उसी को कूटना कहते हैं, कोई भी आकर के उनको कूट देता है। सो जहाँ भी कूट लगा हो समझ जाना ये कहाँ का है, रम, ठीक है, मिजोरम। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या आपका करेक्ट है। पावलकूट नामक आदिवासी त्यौहार पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो मिजोरम, ठीक है, इसमें रम है, सो रम पीकर के लोग नशे में हो जाते हैं और अगर नशे में हो जाते हैं तो उनको कोई भी कूट देता है या पीट देता है। सो ये आपका कूट अगर आए तो समझ जाइए ये मिजोरम का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्येक वर्ष मार्च के महीने में मनाया जाने वाला चापचार कूट उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए यहाँ भी आपका कूट आया तो समझ जाइए वहीं अगेन कि रम पीने के बाद नशे में आदमी हो जाता है, उसको कोई भी कूट देता है तो रम से मिजोरम। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हॉर्नबिल महोत्सव जिसे त्योहारों का त्यौहार भी कहा जाता है किस राज्य में मनाया जाता है? सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई जगह पे पूछा हुआ है हॉर्नबिल, ठीक है। इसको कैसे बताते हैं लोग इसका ट्रिक कि बिल, बिल का मतलब हो गया यहाँ पे, बिल का मतलब कि अब बिल में कौन जाकर के छिप जाता है, ठीक है, या फिर रहता है। सो नाग जिसको बोलते हैं, ठीक है, सर्प की एक प्रजाति है नाग। सो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा आपका नागालैंड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या आपका करेक्ट है, हॉर्नबिल महोत्सव ये नागालैंड का, ठीक है, जिसको हम लोग त्योहारों का त्यौहार भी कहते हैं। सो ये किस राज्य में मनाया जाता है? नागालैंड। अगला क्वेश्चन है तसोंकू समाई का प्रसिद्ध त्यौहार किस राज्य के लोगों द्वारा एक समृद्ध फसल के लिए आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए मनाया जाता है? सो ये भी आपका जो तसोंकू समाई है ये आपका कहाँ का प्रसिद्ध त्यौहार है? सो ये भी आपका नागालैंड का, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, ठीक है, नागालैंड, राइट। सो ये आपका कहाँ का है, नागालैंड का प्रसिद्ध त्यौहार है तसोंकू समाई। अगला क्वेश्चन है मोंग मोंग त्यौहार किस भारतीय राज्य का फसल उत्सव है? सो मोंग मोंग त्यौहार जो है ये भी आपका नागालैंड का, ठीक है, नागालैंड का ये क्या है प्रसिद्ध मोंग मोंग त्यौहार जो है ये नागालैंड का प्रसिद्ध फसल उत्सव है, ठीक है, फसल उत्सव ये मोंग मोंग त्यौहार जो है ये फसल उत्सव है नागालैंड का। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि नागालैंड के एओ लोगों द्वारा सामुदायिक बंधन का कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? सो यहाँ पे पूछ रहा है नागालैंड के एओ लोगों द्वारा सामुदायिक बंधन का कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? सो ये मनाया जाता है मोत्सु, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगर पूछे ये मोत्सु त्यौहार जो है ये कहाँ का त्यौहार है, सो ये आपको बताना है नागालैंड का, ठीक है। नागालैंड का कौन सा त्यौहार यहाँ पे है, ये मोत्सु, ठीक है, जो एओ लोगों द्वारा सामुदायिक बंधन का त्यौहार है।
अगला क्वेश्चन है कि यमसे नामक आदिवासी त्यौहार पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? तो देखिए यमसे, सो अगर आपको ये जैसे नाग है, ठीक है, नाग की अगर हम बात करें, अगर ये किसी को काट लेता है, भगवान करे ऐसा हो ना, लेकिन जैसे इसमें कहा जाता है कि बचना मुश्किल हो जाता है, यम से लड़ना पड़ता है, ठीक है, यम से लड़ना पड़ता है बचने के लिए। सो यम से इसका क्या मतलब हो गया, यम से, यम से जब आए तो आप समझ जाइए कि सर्प की बात हो रही है, ठीक है, नाग की, कि अगर काट लेगा तो बचने के लिए यम से लड़ना पड़ता है। सो ये नागालैंड का, ठीक है, इस तरीके से आप याद रख सकते हो। यम से नामक आदिवासी त्यौहार पारंपरिक रूप से किससे जुड़ा है? सो ये नागालैंड से, ठीक है, नागालैंड का ये एक आदिवासी त्यौहार है यम से, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि बाली यात्रा, बाली की यात्रा भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? सो जो बाली यात्रा है या बाली की यात्रा है ये भारत के उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा राज्य में मनाया जाता है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। जो बाली की यात्रा है, बाली की यात्रा ये भारत के उड़ीसा राज्य में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? सो जगन्नाथ की रथ यात्रा कहते ही आपको पता चल जाना चाहिए कि ये भी क्या है आपका उड़ीसा राज्य का, ठीक है, ये उड़ीसा राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। भगवान की जगन्नाथ, भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा ये उड़ीसा का प्रसिद्ध त्यौहार है। अगला क्वेश्चन कि कृषि आधारित धार्मिक नुआखाई उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये जो नुआखाई उत्सव है काफ़ी पूछा हुआ है, ठीक है, नुआखाई उत्सव, तो ये कहाँ का है? तो इसको भी कैसे याद करते हैं कि नुआखाई का मतलब खाई हो गया। सो ये बीच में क्या है, खाई है, और यहाँ से अगर कोई जा रहा है, ठीक है, सो अगर बीच में खाई पड़ जाता है तो उसको पार करने के लिए उसको उड़ करके जाना पड़ता है आगे, ठीक है। सो उड़ का मतलब उड़ीसा, सो नुआखाई उत्सव का मतलब यहाँ पे हो गया, ये किस राज्य में मनाया जाता है, उड़ीसा, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या आपका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन कि तीयन भारत के किस राज्य में मनाया जाने वाला त्यौहार है? सो तीयन जो है ये आपका पंजाब में मनाया जाने वाला, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन क्या है आपका करेक्ट है, तीयन भारत के किस राज्य में मनाया जाने वाला त्यौहार है? सो ये पंजाब का है, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि लोहड़ी का त्यौहार मुख्य रूप से किस राज्य से संबंधित है? सो ये भी फेमस त्यौहार है, पता होना चाहिए। सो लोहड़ी का जो त्यौहार है ये आपका पंजाब का है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा फेमस है, वैसे भी नहीं पूछता है। फेमस का मतलब कि जो सभी लोग जानते होंगे। सो लोहड़ी का त्यौहार मुख्य रूप से किस राज्य से संबंधित है? सो ये पंजाब से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के वार्षिक मेले का नाम बताइए जिसमें ऊँट व्यापार एक प्रमुख आयोजन है। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी है और ये भी फेमस ही है, ठीक है, काफ़ी बार पूछ भी चुका है। तो राजस्थान के वार्षिक मेले का नाम बताना है जिसमें ऊँट व्यापार एक प्रमुख आयोजन होता है। सो ये आपका है पुष्कर मेला, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन क्या है यहाँ पे आपका करेक्ट है, पुष्कर मेला, ठीक है। ये कहाँ का मेला है? राजस्थान का, जिसमें ऊँट व्यापार जो होता है ये एक प्रमुख आयोजन होता है वहाँ पे, पुष्कर मेला। अगला क्वेश्चन कि डैश हर साल पंजाब में तेरह या चौदह अप्रैल को मनाया जाने वाला फसल उत्सव है और यह सिख समुदाय के खालसा पंथ के जन्म का प्रतीक है। सो कौन सा त्यौहार है? बैसाखी, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन क्या है यहाँ पे आपका करेक्ट है। सो ये हर साल पंजाब में तेरह या चौदह अप्रैल को मनाया जाने वाला फसल उत्सव है, ठीक है। बैसाखी जो है एक फसल उत्सव है, कहाँ पे मनाया जाता है? सो पंजाब में तेरह या चौदह अप्रैल को, ठीक है। और यह सिख समुदाय के खालसा पंथ के जन्म का प्रतीक है। सो यहाँ पे बैसाखी क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये पंजाब का फसल उत्सव है।
अगला क्वेश्चन कि बुमचू भारतीय राज्य डैश में मनाया जाने वाला एक अनूठा सांस्कृतिक उत्सव है। सो ये कहाँ का है उत्सव? बुमचू, ठीक है, जो बुमचू है ये आपका सिक्किम का है, सिक्किम में मनाया जाने वाला एक अनूठा सांस्कृतिक उत्सव है। सिक्किम यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पिछली बार जो क्वेश्चन पूछा था वो भी आपका सिक्किम से ही था। अगला क्वेश्चन है कि पांग लाबसोल मुख्य रूप से डैश में मनाया जाता है। सो नाम ही खतरनाक है, पांग लाबसोल ये मुख्य रूप से कहाँ मनाया जाता है? तो ये भी आपका सिक्किम, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, सिक्किम में मनाया जाता है। पांग लाबसोल ये सिक्किम में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है साकेवा डैश के किरात खम्बू राय समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला एक धार्मिक त्यौहार है। सो साकेवा की अगर हम बात करें सो ये कहाँ का है? तो ये आपका है साकेवा सिक्किम का। सो सेकेंड ऑप्शन क्या आपका करेक्ट है, ये सिक्किम के किरात खम्बू राय समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला एक धार्मिक त्यौहार है। सो साकेवा सिक्किम, ठीक है, कहाँ का है ये साकेवा? सिक्किम का एक त्यौहार है, धार्मिक त्यौहार है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि थाई पुसम उत्सव किनके द्वारा मनाया जाता है। सो ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ चुका है कई जगह पे। सो थाई पुसम उत्सव जो है ये आपका मनाया जाता है तमिलनाडु द्वारा, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, थाई पुसम उत्सव किनके द्वारा मनाया जाता है? सो ये तमिलनाडु के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत तमिलनाडु का फसल उत्सव है। सो तमिलनाडु का एक फसल उत्सव है जो कि काफ़ी फेमस है और काफ़ी बार ये भी पूछा है। सो ये कौन सा है? पोंगल, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। सो इसको कैसे याद करना है? सो पोंगल में क्या है, गल, ठीक है, गले। सो गले मिलना, गले मिलना होता है ना, ठीक है। सो मिल से क्या हो जाएगा, मिलना से तमिलनाडु। सो यहाँ पे पोंगल जो है ये आपका तमिलनाडु का एक फसल उत्सव है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछा जाता है कई जगह पे। सो ये तमिलनाडु का फसल उत्सव हो गया पोंगल। अगला क्वेश्चन है कि तमिलनाडु में प्रचलित जल्लीकट्टू किस त्यौहार का हिस्सा है? सो ये देखिए जल्लीकट्टू जो है ये भी आपका पोंगल त्यौहार का हिस्सा है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये जो जल्लीकट्टू है किस त्यौहार का हिस्सा है, पोंगल, ठीक है। और ये पोंगल में गल जो है मतलब गले मिलना, तमिलनाडु का ये फसल उत्सव है, ठीक है। सो जल्लीकट्टू पोंगल का ही क्या है, हिस्सा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि समक्का सारक्का जाथारा नामक आदिवासी त्यौहार पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो ये जो समक्का सरक्का और जाथारा है ये पारंपरिक रूप से किस राज्य से जुड़ा है? सो तेलंगाना से। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, ठीक है, समक्का तेलंगाना से। अगला क्वेश्चन कि बथुकम्मा और बोनालू किस राज्य के त्यौहार हैं? सो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा हुआ है कई जगह पे। सो बथुकम्मा की अगर हम बात करें तो आप इसको ऐसे पढ़िएगा, बथुकम्मा से अम्मा, ठीक है। सो अम्मा को हम लोग दादी भी कहते हैं, ठीक है, दादी। तो दादी अक्सर क्या करती हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं उनको तेल वगैरह लगाती हैं, ठीक है, उनकी मालिश करती हैं तेल से। सो तेल लगाना, अम्मा क्या करती हैं, तेल लगाती हैं छोटे बच्चों को, सो तेलंगाना। सो बथुकम्मा और बोनालू किस राज्य के त्यौहार हैं? सो ये तेलंगाना के हैं। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तिब्बती नववर्ष की शुरुआत किस त्यौहार से होती है? सो तिब्बती जो नववर्ष है इसकी शुरुआत होती है लोसार उत्सव से, ठीक है। सो देखिए तिब्बत की अगर हम बात करें सो इसका जो नववर्ष है वो किससे शुरुआत होता है इसका? सो लोसार उत्सव से, राइट।
अगला क्वेश्चन है कि गरिया पूजा अप्रैल के तीसरे सप्ताह में मनाया जाने वाला त्यौहार है, यह त्यौहार किस राज्य से संबंधित है? सो ये जो त्यौहार है गरिया पूजा, ये त्रिपुरा से संबंधित है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे क्या आपका करेक्ट है, गरिया पूजा अप्रैल के तीसरे सप्ताह में मनाया जाने वाला जो त्यौहार है यह त्रिपुरा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि कुंभ मेला हर तीसरे वर्ष बारी बारी से चार स्थानों में से एक पर होता है, इन जगहों के नाम क्या हैं? सो जो कुंभ मेला है आपको पता ही होगा कुंभ मेला के बारे में। सो ये आपका जो है हरिद्वार, प्रयागराज, नासिक और उज्जैन, इन चार जगहों पे बारी बारी से तीन तीन साल के अंतर पे मनाया जाता है, ठीक है। वैसे बताया जाता है कि यहाँ पे जो प्रयागराज है, ठीक है, इसको छोड़ करके बाकी सारे जगह पे बारह बारह मतलब वर्ष के अंतराल पे मनाया जाता है। प्रयागराज में पूर्ण कुंभ और अर्ध कुंभ करके ऐसे मनाया जाता है, ठीक है। सो वो छः साल पे ही मना लिया जाता है। बट यहाँ पे ऐसे आपको याद रखना है कि ये बारह बारह साल के अंतराल पे एक जगह की अगर हम बात करें सो कुंभ मेला लगाया जाता है और ये चार जगह पे लगाया जाता है, हरिद्वार हो गया, प्रयागराज, नासिक और उज्जैन। अगला क्वेश्चन हो गया कि जनवरी 2019 में 29 दिवसीय सांस्कृतिक आयोजन सांस्कृतिक कुंभ कहाँ आयोजित किया गया था? सो ये किया गया था आपका प्रयागराज में। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, ठीक है। प्रयागराज में 2019 में कुंभ मेले का आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि किस त्यौहार को पूर्व का महाकुंभ भी कहा जाता है? सो किस त्यौहार को पूर्व का महाकुंभ भी कहा जाता है? सो ये आपका है अंबुबाची मेला, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका करेक्ट है। सो पूर्व का जो महाकुंभ है ये किसको कहा जाता है? सो अंबुबाची मेला को, राइट। अगला क्वेश्चन है कि हरेला कटाई का त्यौहार राज्य में मनाया जाता है। सो हरेला जो है ये कटाई का त्यौहार है, ये किस राज्य में मनाया जाता है? सो ये मनाया जाता है आपका उत्तराखंड में, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, ठीक है। हरेला कहाँ का त्यौहार है? सो ये उत्तराखंड का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि हर साल तेरह से पंद्रह जनवरी तक मकर संक्रांति के अवसर पर गंगा सागर मेला कहाँ मनाया जाता है? सो ये मनाया जाता है आपका गंगा सागर जो मेला है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। सो तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। सो तेरह से पंद्रह जनवरी तक मकर संक्रांति के अवसर पर जो गंगा सागर मेला है ये पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है, राइट। अगला क्वेश्चन है कि पौष मेला डैश के नृत्य, संगीत, भोजन और संस्कृति को दर्शाने या प्रदर्शित करने वाले स्थानीय कलाकारों को प्रदर्शित करता है। सो जो पौष मेला है ये कहाँ का मेला है? ये जो है देखिए नृत्य, संगीत, भोजन और संस्कृति को प्रदर्शित करने वाले स्थानीय कलाकारों को प्रदर्शित करता है। सो ये जो मेला है पश्चिम बंगाल का है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, पौष मेला पश्चिम बंगाल का, ठीक है, पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन है कि लट्ठमार होली डैश में मनाई जाती है। सो लट्ठमार होली पता होगा आपको ये कहाँ पे मनाई जाती है? सो ये आपका मनाया जाता है बरसाना और नंदगांव, ठीक है। ऐसे मतलब ये बरसाना और नंदगांव, मतलब ऐसे आप याद रखिएगा कि मथुरा में बरसाना और नंदगांव, मतलब नंदगांव के क्या होते हैं, पुरुष होते हैं और बरसाना की महिलाएं होती हैं, ठीक है। और ये जैसे कृष्ण भगवान कहाँ के थे, नंदगांव के, और यहाँ पे अगर हम बात करें राधा की तो ये कहाँ की थी, बरसाना की। सो ये उन्हीं की याद में नंदगांव के पुरुष और बरसाना की महिलाओं द्वारा मनाया जाता है लट्ठमार होली, ठीक है। सो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कि सूर्य नदियों और तालाबों की पूजा से जुड़ा त्यौहार कौन सा है? तो सूर्य नदियों और तालाबों की पूजा तालाबों की पूजा से जुड़ा त्यौहार कौन सा है? सो काफ़ी फेमस त्यौहार है ये तो छठ, ठीक है। ये कहाँ पे मनाया जाता है? बिहार में, ठीक है, बिहार में। सो छठ यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि बिहार का फेमस त्यौहार है। अब तो ये काफ़ी जगह पे मनाया जाता है। बीते पिछले कुछ सालों में ये काफ़ी मतलब ये त्यौहार अच्छे से मनाया जाने लगा है, ठीक है। और जगह जगह पे काफ़ी ज़्यादा मेला लगता है इस पर। इसमें सूर्य को क्या किया जाता है? अर्घ दिया जाता है, ठीक है। सो ये आपका है छठ, ठीक है, छठ, इसमें नदियों और तालाबों की पूजा किया जाता है, राइट। अगला क्वेश्चन है, डैश का त्यौहार देवी दुर्गा और उनके नौ अवतारों को समर्पित है। सो ये आप कौन सा त्यौहार है? नवरात्रि, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, नवरात्रि का त्यौहार देवी दुर्गा और उनके नौ अवतारों को समर्पित है। ये मेनली आप देखोगे तो गुजरात में अच्छे से मनाया जाता है, ठीक है, गुजरात में। सो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पारसी नववर्ष को किस नाम से जाना जाता है? सो पारसी नववर्ष को किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट है, पूछ चुका है क्वेश्चन, ठीक है। सो ये जाना जाता है नवरोज नाम से। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। जो पारसी का नववर्ष होता है वो किस नाम से जाना जाता है? सो नवरोज, ठीक है। सो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि पपेटी डैश का त्यौहार है। सो जो पपेटी है ये किनका त्यौहार है? सो ये भी क्या है? पारसियों का त्यौहार है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा चुका है, ठीक है। सो पपेटी ये किनका त्यौहार है? पारसियों का, राइट। अगला क्वेश्चन है सूर्य महोत्सव किस शहर से संबंधित है? सो ये सूर्य सूर्य महोत्सव है, ये आपका संबंधित है तिरुवनंतपुरम से। सो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है? करेक्ट है। जो सूर्य महोत्सव है ये किस शहर से संबंधित है? सो ये आपका तिरुवनंतपुरम से संबंधित है, राइट। तो यहाँ तक I think कि आपके काफ़ी सारे त्यौहार हो गए, मेले हो गए, महोत्सव हो गए, वो कवर हुए हैं, ठीक है। काफ़ी सारे स्टेट के मैंने कवर किए, लेकिन फिर भी अगर कुछ इसमें से छूट गए होंगे, राइट, वैसे काफ़ी सारे कराएं तो उनको हम लोग यहाँ पे एक बार रिवाइज कर लेते हैं और जो छूट गए हैं उनको भी देख लेते हैं। सो ये आपका है सरहुल पर्व का संबंध देखिए किस राज्य से है। सो हमने देखा झारखंड से। कर्मा पर्व ये नहीं हुआ था, इसका संबंध किस राज्य से है? सो ये बिहार और झारखंड, ठीक है, इन दोनों राज्य से है कर्मा पर्व का, तो इसको आप देख लीजिएगा। बाकी ओणम हमने देखा था केरल का है। पोंगल हमने देखा था किस राज्य का प्रमुख त्यौहार? तमिलनाडु का। गले मिल, ठीक है, तमिलनाडु। और ये आपका जो भोगाली, रंगोली ये सब था, बिहू, बिहू करके ये सब असम का था। वैसाखी हमने देखा था पंजाब का। युगादी नववर्ष हमने देखा था गुजरातियों का। लोसांग उत्सव हमने देखा सिक्किम, ठीक है, ये आपका प्रीवियस ईयर में पूछा था। और बाकी पारसी नववर्ष दिवस कहलाता है ये नवरोज़ का, ये भी हमने देखा था। कौन सा वार्षिक मेला ऊँट के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है? सो पुष्कर मेला। बाकी नवराज त्यौहार, नवराज जो त्यौहार है किससे संबंधित है? सो ये पारसियों से संबंधित है, ये भी हमने देखा था। और यहाँ पे पोंगल हमने देख लिया तमिलनाडु। रथ यात्रा ये पूरी उड़ीसा। और कौन सा हिंदू पर्व थारू जनजाति द्वारा शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है, ये नहीं देखा था हमने। सो ये दीपावली, ये दीपावली जो है ये आपका हिंदू पर्व है, थारू जनजाति द्वारा इसे शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है, राइट। और बाबा गरिया पूजा त्यौहार त्रिपुरा में हमने देखा। और उत्तराखंड के किस मेले में दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने की प्रथा, ये देखिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, काफ़ी जगह पे पूछा है और ये हमने नहीं किया था। सो ये आपका देवी धुरा मेला, ठीक है, ये आपका देवी धुरा में मनाया जाता है। इसमें दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने की एक प्रथा है, ठीक है। तो ये आपका थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। उत्तराखंड के आ, किस मेले को दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने की प्रथा है? तो ये देवी धुरा मेला, ठीक है। और इसी को क्या कहते हैं? बगवाल मेला कहते हैं, बगवाल, राइट, बगवाल मेला। और आगे अगर हम बात करें तो हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सलह कुल उत्सव आयोजित किया जाता है। ये नहीं किया था हमने आगरा, ठीक है, आगरा में। सो हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव ये जो है आगरा मनाया जाता है। प्रसिद्ध केला देवी मेला ये कहाँ आयोजित किया जाता है? सो ये करौली में, ठीक है, करौली में। केला देवी मेला कहाँ पे आयोजित किया जाता है? करौली में। और राजस्थान का रुड़ेता मेला संतुष्ट समाज के लिए किस प्रकार का योगदान देता है? तो सांप्रदायिक सद्भावना द्वारा। अगला देख लेते हैं यहाँ पे कि राजस्थान का जो पुष्कर मेला है किस माह में लगता है? ये नवंबर में लगता है। संत कबीर के सम्मान में मगहर महोत्सव प्रारंभ किया गया था किस वर्ष में? 1990 में। सो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बट फिर भी संत कबीर के सम्मान में कौन सा यहाँ पे मगहर महोत्सव प्रारंभ किया गया था, ठीक है, कब? 1990 में। और मुगलों ने नवरोज का त्यौहार लिया, कहाँ से? पारसियों से ये हो गया था आपका। और याओ संग, लाई हरीबा आदि त्यौहार किसके हैं? सो याओ संग हो गया आपका, चाहे लाई हरीबा हो गया। और एक मंडई था, ठीक है, वो हमने देखा था, मणिपुर के लोगों का ये है त्यौहार। और चपचार कुट और एक और कुट था, ये त्यौहार जो मनाया जाता है, अगर कूट आ गया तो समझ जाइए मिजोरम, ठीक है, रम पीकर कोई नशे में हो जाता है तो उसको कोई भी कूट देता है, कुछ ऐसा हमने देखा था। सो ये आपका मिजोरम में हो गया। देवी धुरा मेला वही चीज़ चंपावत जनपद में ये होता है। और प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह मजार पर मेला लगता है। सो ये कहाँ पे लगता है? देवा शरीफ में, ठीक है। और किसने महाराष्ट्र के गणपति उत्सव का ऐसा कायाकल्प किया कि यह एक राष्ट्रीय उत्सव हो गया और उसका स्वरूप राजनीतिक हो गया? सो ये बाल गंगाधर तिलक ने, राइट। आगे देख लेते हैं और ये लास्ट है, बस पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में निकाली जाती है? सो भगवान जगन्नाथ के, ठीक है, उड़ीसा वाला है ये। बाकी अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्ध सूरज कुंड क्राफ्ट मेला किस जिले में लगता है? सो ये आपका फरीदाबाद जिले में लगता है, ठीक है। सूरज कुंड क्राफ्ट मेला जो है किस जिले में लगता है? फरीदाबाद में। और यही देखिए बगवा बगवाल जो मेला है किस स्थान पर लगता है? सो ये देवी धुरा में, ठीक है, देवी धुरा, ये चंपावत जिले में पड़ता है। और अगर हम बात करें आगे कि हरेला हमने देखा था कि ये कटाई का त्यौहार है, ठीक है, कटाई का त्यौहार है। हरेला क्या है? तो त्यौहार है कटाई का, ये उत्तराखंड का त्यौहार है। और एशिया का सबसे बड़ा मेला ये हरिहर क्षेत्र का मेला, मैंने आपको बताया था, इसको आप हरिहार करके याद करिएगा ताकि हरिहार से ये बिहार आ जाएगा, ठीक है। तो ये बिहार का मेला है, बिहार का ये सोनपुर पशु मेला है और ये एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है। और हाथी उत्सव मनाया जाता है, सो ये जयपुर में, ठीक है, राजस्थान के जयपुर में, ये आप याद रखिएगा हाथी उत्सव। बाकी उस स्थान का नाम बताइए जहां गीतकार श्री त्यागराज के सम्मान में नियमित रूप से त्यागराज आराधना त्यौहार मनाया जाता है, ये तंजावुर में, ठीक है, ये तंजावुर तमिलनाडु और कर्नाटक, आप दोनों में आप बोलिए इसको तंजावुर, हालांकि कहाँ पे है? तमिलनाडु में। सो ये आपका क्वेश्चन हो गया कि उस स्थान का नाम बताइए जहाँ गीतकार श्री त्यागराज के सम्मान में नियमित रूप से त्यागराज आराधना त्यौहार मनाया जाता है, ये तंजावुर तमिलनाडु में। और प्रसिद्ध आदिवासी मेला बेनेश्वर किस जिले में आयोजित होता है? सो ये आपका डूंगरपुर, ठीक है, कहाँ पे? ये आपका डूंगरपुर में आयोजित किया जाता है, राइट। सो ये आपका कुछ रहा आ, जो कि I think अब सारे के सारे ही कवर हो गए होंगे। अब उम्मीद है कि इससे बाहर तो नहीं आना चाहिए अगर पूछेगा इससे तो, ठीक है। सो चलिए फिर यही तक करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.